नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SGClasses की इस ऑनलाइन साइंस क्लास में। हमारा चैप्टर चल रहा है दोस्तों हीट, जिसमें हमने अभी तक आपको बता दिया है बॉइलिंग पॉइंट, आपको कंडेंसेशन तक पढ़ा दिया गया है। ठीक है दोस्तों, एक बार हीट चैप्टर को थॉरली एक बार रिवाइज कर लेते हैं। हमने आपको हीट की डेफिनेशन बनाई बताई, टेम्परेचर क्या होता है वो बताया, उसकी यूनिट कैलोरी बताई, कैलोरी में चार पॉइंट एक आठ छः जूल वर्क डन करना होता है उसके बराबर होती है, ब्रिटिश थर्मल यूनिट बताया, उसके बाद आपको इंटरनेशनल कैलोरी बताई। दोस्तों फिर टेम्परेचर स्केल पढ़ा हमने, जिसमें तीन तरह के हमने टेम्परेचर स्केल पढ़े, सेल्सियस स्केल, केल्विन स्केल और फ़ारेनहाइट स्केल। उसके बाद वाटर के लिए फ्रीजिंग पॉइंट तीनों स्केल पर, उसका बॉइलिंग पॉइंट तीनों स्केल पर, बॉडी टेम्परेचर तीनों स्केल पर हमने पढ़ा। इसके बाद दोस्तों हमने इस चैप्टर में एनालॉगस एक्सपेंशन पढ़ा, कुछ थर्मामीटर पढ़े, एनालॉगस एक्सपेंशन पढ़ा सॉलिड्स का। अगर किसी सॉलिड को हीट किया जाए तो उसकी लेंथ पर, उसकी सरफेस एरिया पर और उसके वॉल्यूम में जो चेंज आता है उसका रेशियो होता है one is to two is to three. फिर हमने एनालॉगस एक्सपेंशन ऑफ वाटर पढ़ा कि पानी जब पिघलता है तो वह सिकुड़ जाता है, उसके वॉल्यूम जो होती है वह कम हो जाती है और डेंसिटी बढ़ती है। यानी चार डिग्री सेल्सियस पर वाटर की डेंसिटी मैक्सिमम होती है और उसकी वॉल्यूम मिनिमम होती है। जैसे जैसे पानी जमता है, पानी जमता है वह फैलता है, एक्सपेंड होता है। हर चीज़ हीट देने से फैलती है, पर पानी हीट देने से सिकुड़ता है और हीट रिलीज करता है तो फैलता है। और पानी फैलता है, उसका एग्जाम्पल दिया था कि बर्फ़ सर्दियों के दिनों में पाइपलाइन फट जाती है ठंडे प्रदेशों में, क्योंकि बर्फ़ का वॉल्यूम बढ़ता है और डेंसिटी घट जाती है। दोस्तों उसके बाद हमने पढ़ा स्पेसिफिक कैपेसिटी, उसके बाद हमने टॉपिक पढ़ा कि एक किलोग्राम एक ग्राम को कितनी हीट दी जाए unit mass of a substance को कि उसका टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ जाए, उसे कहते हैं specific heat capacity of that substance. फिर गैसेस के लिए हमने पढ़ा दोस्तों molar heat capacity of gases. इसके बाद दोस्तों हमने पढ़ा थर्मल एक्सपेंशन की बात कर ली, फिर ट्रांसमिशन ऑफ हीट पढ़ा। दोस्तों उसमें हमने पढ़ा कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, बहुत इंपॉर्टेंट। कंडक्शन मतलब वाइब्रेशन ऑफ मॉलिक्यूल्स के कारण जब हीट ट्रांसफर होती है, यानी कि actual movement of molecule doesn't can not takes place, तब कंडक्शन होता है। जैसे जैसे रॉड को आग में डाला जाए तो रॉड का एक सिरा गर्म होगा तो अपने आप दूसरा सिरा भी गर्म हो जाता है, that is called conduction, vibration of particle. Convection, पानी का गर्म होना केतली में, पतीले में पानी गर्म होना, केतली में, इलेक्ट्रिक केटल में पानी गर्म होना, तो पानी बर्तन गर्म होता है कंडक्शन के कारण, पर उसमें पानी जो होता है वह दोस्तों गर्म होता है किसके कारण? कन्वेक्शन के कारण। एटमॉस्फेयर हमारा गर्म होता है किस कारण से? कन्वेक्शन के कारण से। रेडिएशन, रेडिएशन में दोस्तों Speed of light, speed of light से वस्तुएं गर्म होती हैं without intervening the medium. Radiation में क्या होता है दोस्तों, स्पीड ऑफ लाइट के माध्यम से, स्पीड ऑफ लाइट के माध्यम से हीट टेक्स प्लेस, हीट जो होती है वो टेक्स प्लेस करती है एक जगह से दूसरी जगह। तो जिस वस्तु पर हीट पड़ती है वह गर्म होगा, पर जिस माध्यम से हीट आ रही है यानी एटमॉस्फेयर, सनलाइट अगर आ रही है तो एटमॉस्फेयर गर्म रेडिएशन की वजह से नहीं हो रही है, एटमॉस्फेयर गर्म होता है कन्वेक्शन की वजह से। तो सनलाइट जिस वस्तु पर पड़ती है वह गर्म होती है रेडिएशन की वजह से। तो ये बात ध्यान रखिएगा। फिर हमने फ्रीजिंग पॉइंट पढ़ा, मेल्टिंग पॉइंट पढ़ा, वेपराइजेशन पढ़ा और दोस्तों कंडेंसेशन पढ़ा। यहाँ तक हमारा हीट चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ टॉपिक रह गए हैं दोस्तों। Latent heat, latent heat, latent heat जो होता है, सबसे पहली बात स्पेसिफिक हीट क्या होती है कि एक ग्राम सब्सटेंस के तापमान को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए जितनी हीट दी जाती है उस सब्सटेंस को, उसे कहा जाता है specific heat capacity of that substance. और मैंने आपको बताया था कि स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी वाटर की क्या होती है, बयालीस सौ जूल पर किलोग्राम केल्विन। मैंने बताया था आपको कि वाटर की बयालीस सौ किलोग्राम जूल पर KG kelvin specific heat capacity होती है, ये आप ध्यान रखिएगा। लेटेंट हीट कैपेसिटी और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी में क्या डिफरेंस है दोस्तों, ये जानेंगे। लेटेंट हीट कैपेसिटी क्या होता है, एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर होता है, एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर होता है। इसीलिए इसे दो तरीके से पढ़ते हैं, कौन, latent heat capacity of fusion, latent heat capacity of fusion और latent heat capacity of vaporisation, वाष्पीकरण, वेपराई वेपराइजेशन। तो दोस्तों latent heat capacity of fusion क्या है, ठीक है दोस्तों, इसको हम लोग समझते हैं कि latent heat capacity of fusion क्या होता है। तो दोस्तों latent heat capacity of fusion होता है, लिखिए latent heat capacity of fusion, latent heat capacity, latent heat capacity of fusion, latent heat capacity, latent heat of fusion भी कहा जाता है। दोस्तों जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई सॉलिड है, हमारे पास कोई सॉलिड है, मान लीजिए बर्फ है, ठीक है, सॉलिड है, आइस, कोई भी सॉलिड है, वो जब अपनी स्टेट चेंज करे लिक्विड, जब वो सॉलिड लिक्विड में बदल जाए, किस पर, किस पर, अपने मेल्टिंग पॉइंट पर, When a solid changes into liquid, the amount of heat required, कितनी हीट मैं दे दूं उस सॉलिड को कि वह अपनी अवस्था बदल ले, वह सॉलिड से लिक्विड में चला जाए, कितनी हीट दूं, कितनी हीट दूं, ठीक है। अभी मान लीजिए आप बर्फ़ जो है वो जीरो डिग्री सेल्सियस पर है, अपने फ्रीजिंग पॉइंट पर, अपने मेल्टिंग पॉइंट पर, तो हीट कितनी दूं, amount of heat required to raise, to change the state of solid into liquid at its melting point. मैंने बताया ना ये फिक्स्ड टेम्परेचर पे होता है, तो इसके मेल्टिंग पॉइंट पर बर्फ जीरो डिग्री सेल्सियस पे थी जो कि उसका गलनांक बिंदु है। गलनांक बिंदु से कितनी हीट बर्फ ले लेगी कि वह पिघल के लिक्विड हो जाए, पानी हो जाए, उसी को कहा जाता है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। यानी अमाउंट ऑफ हीट, मैं लिख देता हूं amount of heat required by, amount of heat required by solid to change into liquid, to change into liquid at its melting point, at its melting point, melting point, at its melting point is known as, उसे क्या कहते हैं, is known as, is known as latent heat of fusion. और दोस्तों इसी बात को मैं ऐसे कह सकता हूं कि किसी लिक्विड के द्वारा कितनी हीट रिलीज की जाती है, रिलीज, हीट रिलीज्ड, सॉलिड ने हीट ली और लिक्विड में चेंज हो गया, तो उसने कितनी हीट ली अपने मेल्टिंग पॉइंट पे कि वो लिक्विड में चेंज हो गया, वो लेटेंट हीट। या फिर किसी लिक्विड ने कितनी हीट रिलीज की और अपनी हीट अपने अंदर से गर्मी निकाल देगा, हीट निकाल देगा, तो क्या होगा, वो बर्फ बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो वो सॉलिड बन जाएगा, बर्फ बन जाएगा, हीट निकाल रहा है। कितनी हीट उसने निकाली अपने फ्रीजिंग पॉइंट पे, मतलब जब मेल्ट हो रहा था तो हीट ले रहा था तो मेल्ट हो रहा था, हीट निकाल रहा है तो फ्रीजिंग पॉइंट पर। Amount of heat released by any liquid to change into solid state at its freezing point is known as latent heat of fusion. यानी जब किसी सॉलिड को लिक्विड में जाना हो तो मेल्ट होके जाएगा, तो अपने मेल्टिंग पॉइंट पर वो कितनी हीट लेगा कि वह लिक्विड बन जाए, उसी को कहते हैं उसका लेट, ले, आप, आपका लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। और या फिर वह लिक्विड अपने फ्रीजिंग पॉइंट पर, एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे होता है लेटेंट हीट, तो अपने फ्रीजिंग पॉइंट पर कोई लिक्विड कितनी हीट रिलीज करता है और अपनी स्टेट चेंज करके सॉलिड में आ जाता है, दोनों ही बातें सही हैं। हीट सॉलिड में होगा तो हीट लेगा मेल्टिंग पॉइंट पर और लिक्विड में चेंज हो जाएगा, और लिक्विड में होगा तो हीट रिलीज करेगा और सॉलिड में चेंज हो जाएगा अपने फ्रीजिंग पॉइंट पर, उसी हीट को, उतने ही अमाउंट ऑफ हीट को हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। यानी दोस्तों कोई भी बर्फ पानी बनने में जितनी हीट लेती है, कोई भी बर्फ पानी बनने में जितनी हीट लेती है, एब्जॉर्ब करती है, पानी से बर्फ बनने पर उतनी ही हीट रिलीज भी कर देती है। ठीक है दोस्तों, तो दोनों ही प्रक्रिया में हीट की मात्रा एक ही हो जाती है। यानी जितनी हीट मैंने ली थी उतनी हीट मैंने वापस कर दी जब मैं बर्फ में कन्वर्ट हो गई, ऐसा पानी कहता है, कोई भी लिक्विड कहता है। ये तो बात हुई लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन की। Latent heat of vaporisation, latent heat of vaporisation बिल्कुल आसान। लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, अगर आपको लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन समझ में आ गया तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन में क्या है भाई, लिक्विड से कोई भी वस्तु लिक्विड स्टेट में हो उससे वेपर यानी भाप बनने में, अब बताइए भाप कब बनेगा? अपने बॉइलिंग पॉइंट पर, क्वथनांक पर, अपने बॉइलिंग पॉइंट पर। भाई बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस पर तो पानी बनता है, भाप बनना शुरू होता है। तो अब जब उसके बॉइलिंग पॉइंट पर पानी पहुंच गया, उबलने लगा, अब उसे पूरी तरह, वह जो पतीले का पानी है पूरी तरह भाप बनने में जितनी हीट लगेगी, एक किलोग्राम पानी को यूनिट मास ही होना चाहिए, यूनिट मास ही सॉलिड भी होगा, एक किलोग्राम, एक ग्राम पानी को बॉइलिंग पॉइंट पे पूरी तरह भाप बन जाने में जितनी हीट, जितनी हीट रिक्वायर होती है, जितनी हीट लगती है, उसी हीट को, मतलब लिक्विड को अपने बॉइलिंग पॉइंट पर पूरी तरह से भाप बन जाने में जितनी हीट एब्जॉर्ब करता है उसी को हम कहते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। यानी the amount of heat required to change the liquid state of of a substance to vapour state, unit mass of a substance to vapour state is known as, at its boiling point is known as latent heat of vaporization. या फिर इसी का मैं क्या कह सकता हूँ, वाइस वर्सा, वेपर्स, भाप भी तो जब ठंडी हो जाती है तो फिर से पानी बन जाती है ना, अगर प्लेट रख देते हैं तो ठंडी हो जाएगी, कंडेंस हो जाएगी। ठंडी होने का मतलब उसने अपने अंदर से जो हीट थी वो बाहर निकाल दी। या मैं कहूँ कि amount of heat, amount of heat released निकलती है। अभी उल्टा प्रोसेस हो गया ना, जैसे सॉलिड में था, सॉलिड से लिक्विड तो हीट एब्जॉर्ब करी अपने मेल्टिंग पॉइंट पर तो लिक्विड में कन्वर्ट हो गया, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। या फिर कोई लिक्विड जब सॉलिड में कन्वर्ट हो जाता है, हीट को रिलीज करता है, बाहर निकालता है अपने किस पर, अपने फ्रीजिंग पॉइंट पर, तो होता है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। अब वेपर्स जब ठंडे होकर के लिक्विड बन जाते हैं वापस से, तो जितने एक किलोग्राम लिक्विड का वेपर्स, एक gram unit mass of a vapour जब लिक्विड में कन्वर्ट हो जाते हैं तो जो अमाउंट ऑफ हीट वो रिलीज करते हैं ना, उसी को हम कहते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन और स्पेसिफिक हीट ऑफ वेपराइजेशन में फ़र्क क्या है? स्पेसिफिक हीट किसी भी तापमान पर हो सकता है, विशिष्ट ऊष्मा किसी भी तापमान पर वस्तु रखी हो, एक किलोग्राम वस्तु रखी हो, किसी भी तापमान पर हो, उसका बस तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ा दो, जितनी हीट लगेगी उसे कहेंगे specific heat of that substance. लेकिन दोस्तों लेटेंट हीट क्या होती है? यूनिट मास ऑफ सब्सटेंस तो हो, पर वो अपनी स्टेट चेंज कर दे, खाली एक डिग्री तापमान नहीं बढ़वाना, हमें उसकी स्टेट चेंज कर देनी है पूरी की पूरी। एक किलोग्राम पानी पूरा का पूरा भाप बन जाए, अपने एक किलोग्राम पानी पूरा का पूरा भाप बन जाए अपने बॉइलिंग पॉइंट पर, अपने बॉइलिंग पॉइंट पर, उसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों? उसी को हम कहते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। या इसी का उल्टा, एक किलोग्राम भाप या एक ग्राम भाप या वेपर्स अपने फ्रीज अपने फ्रीजिंग पॉइंट पर वापस से लिक्विड बन जाए ठंडे होके, तो जो हीट उसके अंदर से रिलीज होती है, क्योंकि हीट रिलीज करता है ना, देख लीजिए आप ये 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 याद कर लीजिएगा चेन, सॉलिड, लिक्विड और गैस। ठीक है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होगा तो ये क्या करेगा? हीट एब्जॉर्ब करेगा। कोई भी वस्तु ठोस से जब द्रव्य में बदलती है तो वो हीट अपने अंदर क्या करती है? एब्जॉर्ब करती है। उसी गर्मी के कारण वो पिघल जाती है। और ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब करेगा, और ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब करेगा तो गैस बन जाएगा। ठीक है, और जब वो गैस लिक्विड में कन्वर्ट होगी, भाप अगर वापस से पानी बन गई, तो यानी उसने क्या किया है, वह गैस ने अपने अंदर की जो हीट थी ना वो रिलीज़ कर दी, बाहर फेंक दी। और जब ये लिक्विड जम जाता है ना, पानी बर्फ़ बन जाती है, तो फिर वो हीट को रिलीज़ कर देता है। तो ये फिनोमेना आप अपने दिमाग में रखिएगा। अब लेटेंट हीट क्या, सॉलिड से लिक्विड चेंज हो जाए, ठीक है, सॉलिड से लिक्विड में चेंज हो जाए, उतनी कितनी हीट दूं किसी सॉलिड को उसके मेल्टिंग पॉइंट पर कि वह सॉलिड से लिक्विड में चेंज हो जाए, उसी को हम कहते हैं latent heat of fusion. Latent heat of fusion वापस से, और लिक्विड को गैस पे कन्वर्ट करना है तो latent heat of vaporisation, heat absorb जो होगी वो, और ये वाली हीट इक्वल होती हैं। कौन कौन सी? ये और ये इक्वल, ये और ये इक्वल, इक्वल का निशान लगा दिया ना। तो दोस्तों लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन ये हुआ। सबसे इंपॉर्टेंट इसकी unit, latent heat of vaporisation की यूनिट होती है जूल पर केजी, जबकि specific heat of capacity, specific heat capacity क्या थी? Specific heat capacity joule KG kelvin, kelvin इसमें नहीं होता, जूल पर केजी होता है। अब देखना आप, इसकी डायमेंशन निकालनी मैंने सिखाई थी, अगर भूल गए तो देखिए। जूल वर्क की यूनिट होती है, वर्क होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है दोस्तों, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, डिस्प्लेसमेंट होता है मीटर, और केजी का मास नीचे। देख लो आप, ये जूल की यूनिट नहीं हो गई, ये हो गया फोर्स, इतना फोर्स, ये हुआ डिस्प्लेसमेंट विस्थापन, यही तो होता है जूल वर्क डन। काम क्या होता है कि कितनी फोर्स लगाई, कितना डिस्प्लेसमेंट विस्थापन हुआ। और नीचे केजी की यूनिट क्या बताई थी, किलोग्राम की। किलोग्राम किसकी यूनिट है, मास की, तो मास से मास कैंसिल, यानी एम जीरो एल टू और टी माइनस टू, ये इसकी डायमेंशन हो गई लेटेंट हीट और हीट की। लेटेंट हीट की डायमेंशन ये हो गई। अब दोस्तों हमारे पास एक नई बात, रिलेटिव, इसे कहते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी, सापेक्षिक आर्द्रता, ठीक है। ये होता क्या है, आर्द्रता क्या होती है? कोई आपसे पूछे आर्द्रता क्या होती है, मैंने आपको साउंड में पढ़ाया था कि टेम्परेचर बढ़ता है जब मीडियम का तो ध्वनि का वेग बढ़ता है। एक डिग्री तापमान बढ़ा तो ध्वनि का वेग point six one metre per second बढ़ गया। अगर ह्यूमिडिटी बढ़ती है तो भी ध्वनि का वेग बढ़ता है। प्रेशर बढ़ने से ध्वनि के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। फ्रीक्वेंसी बढ़ने या घटने से ध्वनि के वेग पर प्रभाव नहीं पड़ता। तो ह्यूमिडिटी क्या है दोस्तों? ह्यूमिडिटी क्या होता है? हवा में, हवा में, हवा में पानी की मात्रा को ह्यूमिडिटी कहा जाता है। द अमाउंट ऑफ वेपर्स, वाष्प, the amount of vapours in a required volume of air, एक, एक निश्चित वॉल्यूम घनत्व, हवा के एक निश्चित घनत्व में कितना वाष्प भरा है उसी को हम कहते हैं humidity of air. Relative humidity क्या होती है कि amount of vapours, amount of vapours, कितने वेपर्स हैं in, in volume of air, ठीक है, इन वॉल्यूम ऑफ एयर, हवा में कितनी भाप है और बटे में divided by amount of vapours, amount of vapours required to saturate, required to saturate saturate the given volume of air. मतलब कितनी मात्रा है भाप की उस हवा में और कितनी मात्रा हमें और लगेगी उस एयर को, कितनी वाष्प की मात्रा उस एयर के वॉल्यूम में है डिवाइडेड बाय कितनी मात्रा अभी और हमें लगेगी उस एयर को सैचुरेट करने के लिए, उसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, यानी सापेक्षिक आर्द्रता। और रिलेटिव ह्यूमिडिटी किससे नापते हैं दोस्तों? ये एग्जाम में कई बार आया हुआ है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी ऑफ एयर, हवा की सापेक्षिक आर्द्रता किससे नापी जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट, क्या होता है दोस्तों? हिग्रोमीटर। क्या कहते हैं उसे? हवा की सापेक्षिक घनत्व को हम नापते हैं हिग्रो, हिग्रोमीटर से। Hygrometer, H Y G R O M E T E R, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी कंपटीशंस में आपसे पूछेगा नहीं, लेकिन आपको डेफिनेशन ध्यान होनी चाहिए। हो सकता है एग्जामिनर पूछ ले कि relative humidity is a ratio of, तो वो अपने हिसाब से चार ऑप्शन दे दे, तो आपको हर चीज़ कंसेप्चुअल पता होनी चाहिए कि relative humidity is a ratio of amount of vapours, amount of vapours present in given volume of air divided by amount of vapours required to saturate the given volume of air. Relative humidity ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक नंबर में कई बार आया हुआ है। Relative humidity of air hygrometer से नापी जाती है। अब हवा की तो आर्द्रता, हवा की नमी तो आपने हिग्रोमीटर से नाप ली, तो बताइए कि मिट्टी की नमी किससे नापी जाती है? जब बात ह्यूमिडिटी की हुई है तो ये भी जान लीजिए कि मिट्टी में भी तो नमी होती है। मिट्टी आप कभी, आ, थोड़ा सा खोद के ज़मीन को मिट्टी पकड़ के देखिएगा, थोड़ी नमी होती है मिट्टी में। अगर मिट्टी बहुत सूखी है तो वहाँ पेड़ पौधे नहीं होंगे, रेगिस्तान होगा। लेकिन अगर कहीं पेड़ पौधे हैं तो इसका मतलब कि वहाँ की भूमि में नमी होगी, वहाँ की मिट्टी में नमी होगी। तो नमी कितनी होगी ये किससे नापेंगे? तो दोस्तों relative humidity, relative humidity of soil, मिट्टी की नमी को किससे नापा जाता है? टेंशियोमीटर से। किससे? टेंशियोमीटर। ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। ये तो बात हुई रिलेटिव ह्यूमिडिटी की।
रिलेटिव ह्यूमिडिटी की एक और इम्पोर्टेंट बात है कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी इंक्रीजेस। बट अब कोई पूछे कि हवा में आर्द्रता कब बढ़ती है? हवा में आर्द्रता बढ़ती है जब टेम्परेचर बढ़ता है। टेम्परेचर के बढ़ने से रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी बढ़ती है। रिलेटिव और ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर दोनों सगे भाई हैं। जब रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ेगी तो टेम्परेचर टेम्परेचर के बढ़ने से सापेक्षिक आर्द्रता बढ़ती है, सापेक्षिक आर्द्रता बढ़ती है। अब दोस्तों एक चीज़ और, इस रेशो में हंड्रेड से मल्टीप्लाई होता है, that is called relative humidity percentage. और दोस्तों देखिए, आपसे एक सवाल पूछा जाता है एयर कंडीशन को लेकर कि घर में एयर कंडीशन जो होता है उसका अनुकूल तापमान क्या रखना चाहिए, तो आप लिखेंगे अनुकूल तापमान 23 डिग्री से लगभग 25 डिग्री सेल्सियस रखना चाहिए। इससे कम पर रखेंगे तो आप बीमारी को न्योता देंगे। 23 से 25 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। और उस रूम की रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितनी होनी चाहिए दोस्तों? सापेक्षिक घनत्व 60 परसेंट, ये परसेंटेज में होता है, टू पैंसठ परसेंट, यानी हवा का 60 से पैंसठ परसेंट वाष्प होना चाहिए। और दोस्तों वायु की स्पीड कितनी होनी चाहिए? Point seven five metre, point है ये, point seven five metre per minute से point seven five metre per minute से लगभग ढाई मीटर पर मिनट होनी चाहिए, लगभग ढाई मीटर पर मिनट होनी चाहिए। तो दोस्तों एयर कंडीशन का क्वेश्चन भी हमारा हो गया कि एयर कंडीशन, एयर जो कंडीशन होता है उसके लिए हेल्दी एटमॉस्फेयर बनाए रखने के लिए स्वस्थ रहे इंसान तो कितने तापमान पर एयर कंडीशन चलाना चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो 23 से 25 डिग्री, रिलेटिव ह्यूमिडिटी 60 से पैंसठ परसेंट और 0.75 से 2.5 मीटर पर मिनट हवा की रफ्तार होनी चाहिए। दोस्तों ये बात हुई रिलेटिव ह्यूमिडिटी एयर कंडीशन की। अब हम बात कर लेते हैं थर्मोडायनेमिक्स की। थर्मोडायनेमिक्स ये समझ लीजिए एक अलग सा चैप्टर है, पर हम इसे आपको हीट में ही पढ़ा देंगे। थर्मोडायनेमिक्स में दो चार लॉ दिए गए। First law of thermodynamics, thermodynamics का पहला नियम क्या बोलता है? एग्जाम में इसका नियम देंगे और पूछ लेंगे, बताइए यह थर्मोडायनेमिक का कौन सा नियम बोलता है, कौन सा नियम ये कहता है। तो पहला लॉ थर्मोडायनेमिक्स का क्या कहता है कि आपने चूल्हे पर पतीला चढ़ाया कुछ पकाने के लिए, तो थर्मोडायनेमिक का पहला लॉ बोलता है ना कि किसी भी पदार्थ को जो हीट दी जाती है, जो ऊष्मा दी जाती है, वह पूरी की पूरी ऊष्मा पहला उस पदार्थ के टेम्परेचर को बढ़ाने में काम आती है। किस काम में आती है? उस पदार्थ के टेम्परेचर को बढ़ाने में काम आती है। टेम्परेचर को बढ़ाने में, इंक्रीज करने में काम आती है। ठीक, पहला पॉइंट, उसको टेम्परेचर बढ़ाने में काम आती है और प्लस उसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ाने में काम आती है, उसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ाने के काम आती है। ठीक, दूसरा वर्क डन, जो वो पदार्थ काम कर रहा है, मान लीजिए पानी उबल रहा है, वर्क डन बाय सिस्टम। अब मैंने आपको सिस्टम और सराउंडिंग बताया था, पतीले में पानी उबल रहा है तो जो पानी है ना दोस्तों वो सिस्टम होता है, उसके अलावा जितनी भी चीज़ें हैं ना बाहर की, पूरा वातावरण सब, ये सब क्या होता है? सराउंडिंग। वो सब क्या होता है? सराउंडिंग। तो work done by a system, दो कामों में वो जो ऊष्मा दी गई है ना, पतीले में पानी गर्म हो रहा है उसे ऊष्मा दी गई, पहला लॉ ये कहता है, पहला लॉ सही कहता है या गलत कहता है वो बाद में देखेंगे, पर पहला लॉ ये कहता है थर्मोडायनेमिक्स का कि जो पतीले में पानी गर्म किया जा रहा है ना, उसे हीट दी जा रही है, वो दो काम करता है, एक तो टेम्परेचर बढ़ाता है पानी का और उसकी इंटरनल एनर्जी, उसकी आंतरिक ऊर्जा बढ़ाता है पानी की। ठीक है दोस्तों, ये सिस्टम की इंटरनल एनर्जी और उसका तापमान बढ़ाता है, ये तो सही बात है, टेम्परेचर बढ़ता है पानी का, पानी पहले ठंडा होता है फिर धीरे धीरे गर्म होने लग जाता है, तो ये बात तो बिल्कुल सही है। फिर इसने दूसरी बात कहता है ये कि work done by a system में लगता है, सारी और बची हुई सारी हीट काम में लग जाती है, सारी की सारी हीट काम में लग जाती है। तो first law of thermodynamics states that there there is no loss of heat, कोई भी हीट का लॉस नहीं होता है, हीट का कोई लॉस नहीं होता है, यानी हीट का लॉस नहीं होता है। तो ये एक चीज़ और बताता है क्या, law of conservation of, law of conservation of energy, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत, वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट करिएगा। ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत, जैसे बर्नौलिस की थ्योरम लिक्विड्स में ऊर्जा संरक्षण बता रही थी, है ना, और law of conservation of momentum हमने कहाँ पढ़ा था, लॉज ऑफ मोशन में, सेकंड लॉ ऑफ मोशन में laws of conservation of momentum पढ़ा था। ऐसे ही law of conservation of energy, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत फर्स्ट लॉ ऑफ डायनेमिक्स हमें देता है। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक, पहला नियम थर्मोडायनेमिक्स का ये कहता है कि जो ऊर्जा किसी पदार्थ को दी जाती है ना, ऊष्मा, सॉरी ऊर्जा नहीं ऊष्मा किसी पदार्थ को दी जाती है जो हीट, वो सारी की सारी काम करने में लग जाती है, वेस्ट एक परसेंट हीट भी वेस्ट नहीं होती, यानी टोटल हीट कंजर्व हो जाती है। तो law of conservation of heat कौन दे रहा है? फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। यानी इसने क्या कहा, कि delta Q is equal to delta W plus delta U, यानी वर्क डन ये हुआ हीट, जितनी भी हीट दी गई सिस्टम को वो वर्क डन में, वर्क करने में और उसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ाने में लग गई। दोस्तों ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ही आसान तरीके से हमने आपको समझा दिया कि सारी की सारी ऊष्मा लग गई काम करने में। कौन सा लॉ कहता है? फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स कहता है, ठीक है। सारी ऊर्जा इंटरनल एनर्जी टेम्परेचर बढ़ाने में, वर्क डन करने में लग गई, ये पहला नियम कहता है। अब इसका हम दूसरा नियम पढ़ लेते हैं, second law of thermodynamics. Thermodynamics का दूसरा नियम दोस्तों हम पढ़ लेते हैं, डायनेमिक्स का दूसरा नियम हम पढ़ लेते हैं। थर्मोडायनेमिक का दूसरा नियम दोस्तों पता है क्या कहता है? वो कहता है कि सारी की सारी ऊष्मा जो हमने किसी सिस्टम को दी वो काम करने में और टेम्परेचर बढ़ाने में ही नहीं लग गई, कुछ लॉस ऑफ हीट भी हुआ। तो कुछ आप ऐसे याद करेंगे, कुछ लॉस ऑफ हीट होता है। जो भी हम काम करते हैं, चूल्हा जलाते हैं, तो सारी की सारी हीट हमारे खाना पकाने में नहीं लगती है, कुछ हीट अगल बगल से उसके चारों तरफ से हमारे एटमॉस्फेयर को भी तो गर्म करती रहती है। जिस कमरे में खाना पकने लगे या चूल्हा वैसे ही जला दो तो सारा का सारा कमरा भी तो गर्म होने लग जाता है। तो फिर उसके बाद सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक में क्या कहा कि कुछ हीट लॉस में भी लगती है, सारी हीट काम में नहीं लगती। तो अगर लॉस ऑफ हीट की बात हो तो सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स की बात हो रही है। तो दोस्तों सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में दो लोग आए, केल्विन साहब आए। केल्विन साहब ने कहा, केल्विन साहब ने क्या कहा? केल्विन साहब ने कहा होल ऑफ द हीट, सभी हीट, पूरी की पूरी ऊष्मा, whole of the heat never be never be used in work done. सारी की सारी हीट काम करने में नहीं लग जाती, ठीक है ना, कुछ लॉस ऑफ हीट भी होता है। फिर क्लॉजियस स्टेटमेंट आया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लॉजियस ने कहा, कभी-कभी दोस्तों मैंने आपको पढ़ाया हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ हीट जाती है, pressure high temperature to low temperature जाता है, ठीक है, हवाएं हाई हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाती हैं। कभी-कभी क्या होता है, हीट कोल्ड से हॉट बॉडी में भी जाती है। तो इसने कहा बिना किसी कारण के, इसने कहा बिना किसी एफर्ट के अपने आप से heat by itself can not flow from, heat अपने आप से, हीट बाय इटसेल्फ, ये किसने कहा, ऐसे पूछ लेते हैं, ये किसने कहा कि बिना किसी कारण के हीट Can not flow from, heat बिना किसी कारण के cold body to hot body नहीं जाती है। ठंडी बॉडी से गर्म बॉडी में हीट कैसे चली जाएगी? तो बिना बिना किसी कारण के तो जाएगी नहीं, कुछ ना कुछ हमें एफर्ट करना पड़ेगा तभी ठंडी बॉडी से गर्म बॉडी में हीट जाती है। इसका एग्जाम्पल आपको देता हूँ। इसका एग्जाम्पल होता है रेफ्रिजरेटर। रेफ्रिजरेटर एक ऐसा अपरेटस होता है जो कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी में हीट ट्रांसफ़र करता है। याद रखिएगा, एग्जाम में आ सकता है रेफ्रिजरेटर शिफ्ट्स और transfer heat from cold body to hot body, hot body to cold body, ऐसे करके चार ऑप्शन आ सकते हैं। तो आपको रेफ्रिजरेटर का उल्टा याद रखना है। रेफ्रिजरेटर वह यंत्र होता है जो ठंडे से गर्म बॉडी की तरफ हीट ट्रांसफ़र करता है, कोल्ड से हॉट बॉडी की तरफ हीट ट्रांसफ़र करता है। और एक क्वेश्चन और आता है एग्जाम में, रेफ्रिजरेटर का लिख लीजिए। रेफ्रिजरेटर बहुत इंपॉर्टेंट, रेफ्रिजरेटर के दो क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। पहला, ये एक ऐसा ऑपरेटर्स है जो cold body to hot body heat transfer करता है। टू हॉट बॉडी क्या करता है? ऊष्मा का संचालन करता है। किसकी मदद से? With help of, with help of expanded, expanded agent. एक फैलने वाला एजेंट होता है, एक फैलने वाला सब्सटेंस होता है जिसे हम क्या बोलते हैं? फ्रेऑन, जिसे हम कहते हैं C C L two F two. इसका क्या फॉर्मूला है? इसका फॉर्मूला है, इसका फॉर्मूला होता है फ्रियॉन गैस होती है ना दोस्तों, सी हमारे रेफ्रिजरेटर में फ्रियॉन गैस होती है, एसी में फ्रियॉन गैस होती है, उसी की वजह से ठंडक होती है। तो ये हीट को ट्रांसफ़र करता है cold body to hot body. Refrigerator एक ऐसा यंत्र है, अपरेटस है जो हीट को, ऊष्मा को ट्रांसफ़र करता है कोल्ड बॉडी, ठंडी बॉडी से गर्म बॉडी में। देखिए उल्टा हो रहा है, अभी तक हमने पढ़ा है कि गर्म बॉडी से ठंडी बॉडी में हीट ट्रांसफ़र होती है, पर रेफ्रिजरेटर में गैस के माध्यम से कोल्ड बॉडी से हीट हॉट बॉडी में ट्रांसफ़र होती है। किसके माध्यम से? एक एजेंट है जो freon gas C C L two F two, C C L two F two, ठीक है, कार्बन फ्लोरोक्लोराइड। दूसरा क्वेश्चन आता है कि रेफ्रिजरेटर में, रेफ्रिजरेटर में जो कंप्रेसर है, जो फ्रीजिंग, जो हमारा जहाँ फ्रीजर है, वो ऊपर क्यों होता है?
वह ऊपर क्यों होता है? कारण, क्योंकि दोस्तों वो कन्वेक्शन की क्रिया करता है। कन्वेक्शन की क्रिया, ड्यू टू कन्वेक्शन, किस वजह से वो ऊपर होता है आपको याद रखना है, due to convection, due to convection. मैंने आपको पढ़ाया था ना कन्वेक्शन, कन्वेक्शन। अब ये क्या होता है समझना। हमें पता है कि गर्म हवाएं ऊपर की ओर उठती हैं और ठंडी हवाएं, ठंडी चीज़ नीचे आएगी ना, और जो एनर्जेटिक चीज़ होगी, गर्म होगी, वो ऊपर की ओर जाती है, गर्म हवाएं ऊपर जाती हैं। तो दोस्तों फ्रीज़र में क्या होता है, जब गर्म हवाएं नीचे आती हैं, ठंडी हवा जो होती है, गर्म हवाएं ऊपर जाती हैं, ठंडी हवा नीचे आती है। तो जब फ्रीज़र ठंडी हवा भेजता है तो वो नीचे तक आती है, वस्तुओं को ठंडा करती हैं। फिर वो जब गर्म होती है नीचे से, फिर ऊपर जाती हैं, ऊपर उठने लग जाती हैं, फिर वो ऊपर से ठंडी होकर फिर नीचे आती हैं। तो ये जो प्रोसेस ऑफ कन्वेक्शन है ये चलता रहता है। इसीलिए कंप्रेसर को, जो हमारा फ्रीज़र होता है उसका कंप्रेसर को ऊपर लगाया जा, जो कम, वो हमारा फ्रीज़र का जो, जो फ्रीज़र है वो ऊपर होता है, क्योंकि ठंडी हवाएं नीचे की ओर जाएं और गर्म हवाएं ऊपर की ओर जाएं, फिर ठंडी होकर नीचे आ जाएं, फिर गर्म ऊपर जाएं। तो ड्यू टू कन्वेक्शन आप याद रखेंगे रेफ्रिजरेटर के केस में दो चीज़ें कि रेफ्रिजरेंट होता है कौन, फ्लो, फिर आपका ये freon gas, freon gas use होती है, और दूसरा कन्वेक्शन के कारण रेफ्रिजरेशन में फ्रीज़र ऊपर होता है। दोस्तों हीट इंजन पढ़ते हैं। हीट, हीट इंजन ये एग्जाम में आ जाता है। हीट इंजन दो प्रकार के होते हैं दोस्तों, एक होता है internal combustion engine. Internal combustion का मतलब जिसके अंदर ही फ्यूल जलता है, इंटरनल कंबस्चन इंजन यानी एग्जाम्पल मेरी गाड़ी का इंजन, पेट्रोल इंजन, ठीक है दोस्तों, ऑटो का engine, petrol engine, diesel engine, ठीक है दोस्तों। इसकी एफिशिएंसी क्या होती है, बावन परसेंट, ठीक। पेट्रोल इंजन की एफिशिएंसी कितनी होती है दोस्तों, बावन परसेंट। और diesel engine internal combustion, combustion का मतलब फ्यूल का जलना, जिस इंजन में फ्यूल अंदर की ओर जलता है, अंदर ही कंबस्चन होता है जिस इंजन में, उसे इंटरनल कंबस्चन इंजन बोलते हैं। और इनकी एफिशिएंसी यानी इनकी कार्य करने की क्षमता ज़्यादा होती है। पेट्रोल इंजन की कार्य करने की क्षमता कम, डीजल इंजन की कार्य करने की क्षमता ज़्यादा, एफिशिएंसी ज़्यादा। इसीलिए डीजल, डीजल इंजन यूज़ किए जाते हैं ट्रक्स में, ऑटोमोबाइल्स में, क्यों? ताकि एफिशिएंसी अच्छी मिले। अब दूसरे तरह का engine, external combustion engine, combustion जिनके बाहर होता है, जिन, जिस इंजन के बाहर कंबस्चन होता है। एक्सटर्नल कंबस्चन इंजन क्या होता है दोस्तों? आपने ओल्ड टाइम की ट्रेन देखी थी, स्टीम इंजन, जिसमें कंबस्चन बाहर होता था, कोयला बाहर जलता था और फिर वो स्टीम बनाता था और प्रेशर से ट्रेन चलती थी। तो इसमें आप कह सकते हैं स्टीम इंजन का example. Steam engine is a external combustion engine, diesel engine और petrol engine is a internal combustion engine. तो स्टीम इंजन, और दोस्तों जो स्टीम इंजन, स्टीम इंजन जो होता है इसकी कैपेसिटी 20%, स्टीम इंजन की कैपेसिटी 20% होती है। इसकी एफिशिएंसी, सॉरी इसकी एफिशिएंसी, ठीक है, इसकी क्षमता 20% होती है। यानी इस इंजन में ज़्यादातर फ्यूल तो हमारा वेस्ट हो जाता था, कोयला जल रहा है, ज़्यादातर हीट तो वेस्ट हो जाती थी, काम ही नहीं आती थी, सिर्फ 20% हीट ही काम आती थी। 100 किलो कोयला जलाओगे, 20 किलो कोयला हमारे काम आएगा, 20 किलो कोयले की हीट काम आएगी, 80 किलो कोयले की हीट हमारे काम आती ही नहीं थी। तो इसीलिए तो हमने फिर और डेवलप किया पेट्रोल इंजन, फिर डीजल इंजन, ठीक है दोस्तों। तो इसीलिए आप याद रखिए स्टील स्टीम इंजन की एफिशिएंसी कम होती है क्योंकि उसमें कंबस्चन इंजन से बाहर होता है, एक्सटर्नल कंबस्चन इंजन, और ये बात हुई इंटरनल कंबस्चन इंजन। तो दोस्तों एक बार देख लेते हैं इस, इस चैप्टर में कोई टॉपिक हमारा छूटा ना हो। और जहाँ तक है ये चैप्टर तो कंप्लीट हो चुका है। हाँ, दो तीन चीज़ें दोस्तों और एक देख लीजिए आप। एक होता है आइसोथर्मल प्रोसेस, आप सिर्फ इतना जानिए आइसोथर्मल का मतलब क्या हुआ, यानी वह प्रोसेस जिसमें टेम्परेचर को क्या रखा जाता है, कांस्टेंट। ये एग्जाम में आ जाता है दोस्तों, आया हुआ है कि जिसमें टेम्परेचर यानी तापमान को स्थिर रखा जाता है उस क्रिया को क्या कहते हैं, आइसोथर्मल प्रोसेस। आइसोथर्मल प्रोसेस। अब दोस्तों जो ऑपरेशन थिएटर होता है ना, ऑपरेशन थिएटर के तापमान को कांस्टेंट रखा जाता है, एक ही तापमान पर रखा जाता है, ताकि ऑपरेशन के दौरान कोई दुर्घटना ना हो, कोई मिसहैपनिंग ना हो, कोई इन्फेक्शन ना हो जाए, पेशेंट को कोई अनकंफर्टेबल ना हो जाए, तो इसीलिए तापमान को स्थिर रखा जाता है। तो इसका एग्जाम्पल ऑपरेशन थिएटर हो सकता है आइसोथर्मल प्रोसेस का, उसमें तापमान को स्थिर रखा जाता है, एक ही तापमान रहेगा, 23 डिग्री तो 23 डिग्री, 24 डिग्री तो 24 डिग्री, 4 डिग्री तो 4 डिग्री। 4 डिग्री पर ब्लड रखा जाता है ब्लड बैंक में। पूछते हैं कि ब्लड बैंक में ब्लड कितने डिग्री पर रखा जाता है, तो 4 डिग्री सेल्सियस पर ब्लड बैंक में ब्लड रखा जाता है, तो आइसोथर्मल हो गया। एडियाबैटिक प्रोसेस, एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होता है आपसे पूछा जाएगा, एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होता है। अब ये प्रोसेस आप ऐसे समझिए कि आपके पास थर्मस फ्लास्क है, थर्मस फ्लास्क जिसमें आप चाय रखते हैं, कहीं घूमने जाते हैं या कहीं दूर जा रहे हैं घर से, तो आप उसमें चाय रख के जाते हैं, गर्म पानी रख के ले आते हैं, गर्म दूध, ताकि वो बहुत देर में ठंडा हो, बहुत देर तक गर्म रहे। तो ये एडियाबैटिक प्रोसेस क्या है, वो ठंडा कैसे होता है? उसकी हीट जो होती है वो धीरे धीरे सिस्टम से सराउंडिंग में चली जाती है। सिस्टम क्या, आपका दूध, आपके दूध में हीट है, हीट धीरे धीरे सराउंडिंग में जाने लग जाएगी, बाहर निकलने लग जाएगी। तो that is called system and surrounding. Adiabatic process वह प्रोसेस होता है जिसमें सिस्टम से सराउंडिंग में हीट जाती ही नहीं है, नहीं जाती है, सराउंडिंग में हीट का ट्रांसफर होता ही नहीं है। Heat exchange of heat not takes place between system and surrounding is known as adiabatic process. Adiabatic process में there is no exchange of heat, कोई हीट का एक्सचेंज नहीं होगा, नो एक्सचेंज ऑफ हीट। जिस प्रोसेस में heat, no exchange of heat, यानी ऊष्मा का कोई एक्सचेंज, आदान प्रदान सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में नहीं होता है। यानी एक बार जो चीज़ उबल गई, बॉईल हो गई, गर्म हो गई, तो वो गर्म ही रहेगी बहुत देर तक, बहुत देर तक गर्म रहेगी। अगर एडियाबैटिक प्रोसेस के अंडर है तो वो चीज़ बहुत देर तक गर्म रहेगी। क्यों? क्योंकि वो चीज़ क्या हुई, सिस्टम, दूध, दूध, दाल, कोई भी चीज़, कोई भी लिक्विड हो, पदार्थ हो, वो अगर गर्म हो गया एक बार और फिर वो ठंडा ही नहीं हो रहा, तो एडियाबैटिक प्रोसेस है, यानी सिस्टम से सराउंडिंग में हीट जा ही नहीं रही, ऊष्मा उसमें से निकल ही नहीं रही, एक्सचेंज, आदान प्रदान हीट का हो ही नहीं रहा सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में। ये बात हुई आइसोथर्मल की, आई और एडियाबैटिक की। आपके पास आ जाए आइसोबारिक मीन्स, आइसोबारिक मीन्स, अब एक शब्द पे ध्यान दीजिए, बार, बार किसकी यूनिट थी? प्रेशर की। बार किसकी यूनिट थी? प्रेशर की। तो यानी इस वाले आइसोबारिक मतलब वह प्रोसेस जिसमें प्रेशर को कांस्टेंट कर दिया जाता है, जिसमें प्रेशर को कांस्टेंट कर दिया जाता है, यानी प्रेशर को कांस्टेंट किस प्रोसेस में किया जाता है? आइसोबारिक प्रोसेस में। अगर आपके पास एक शब्द आ जाए आइसोकोरिक, आइसोकोरिक, ये रेलवे में आया हुआ है दोस्तों। Isochoric means volume constant, temperature constant, pressure constant, heat constant, ऐसे पूछ लिया उसने। अब आइसोकोरिक कभी पढ़ा होगा तो पता होगा। आइसोकोरिक का मतलब होता है जब हम आयतन को क्या कर दें, स्थिर कर दें, कांस्टेंट कर दें, उसका आयतन नहीं बदलना चाहिए। और कोई भी क्रिया करें पर आयतन को, वस्तु के आयतन को, पदार्थ के आयतन को क्या कर दें हम, वस्तु के आयतन को हम क्या कर दें, कांस्टेंट कर दें। तो आइसोथर्मल पढ़ा आपने, एडियाबैटिक प्रोसेस पढ़ा आपने, आइसोबारिक पढ़ा, आइसोकोरिक पढ़ा। अब मेरी अंडरस्टैंडिंग में हीट चैप्टर आपका फुल एंड फाइनल कंप्लीट है। अगर कोई टॉपिक भूल चूक से छूट गया हो तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों, और वीडियो को लाइक करना मत भूला कीजिए। व्यूज़ ज़्यादा होते हैं दोस्तों, लाइक्स थोड़े कम होते हैं, तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिए, आप ही के काम आएगा। अगर बाय मिस्टेक हमसे कोई, कोई टॉपिक छूट जाता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि सर ये टॉपिक छूट गया है, तो हम आपको वो टॉपिक ज़रूर कराएंगे। और तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।